हेलो दोस्तों, आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ araq banane ka tarika, जो कि nakhun ki mehandi होती है। इसे हम परमानेंट नेल पेंट भी कहते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे Gud यानी जैगरी। ये मैंने करीबन तीन टेबलस्पून लिया है। Gud को हमने पहले से ही क्रश कर लिया है। नेक्स्ट हम इसमें डालेंगे करीबन तीन टेबलस्पून शुगर यानी चीनी। इसके बाद हम लेंगे coffee. आप कोई भी coffee ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे इंस्टेंट ब्रू coffee लिया है। आपको ऐसी एक पैकेट दो रुपए में आसानी से मिल जाएगी। मैंने यहाँ पे ऐसे ही तीन पैकेट्स लिए हैं। जिनके पास ऑलरेडी coffee पाउडर अवेलेबल है वो टेबलस्पून के हिसाब से डाल सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि ये कितने टेबलस्पून होंगे। तो आप देख सकते हैं वन एंड हाफ पैकेट एक टेबलस्पून है। तो जो हाफ पाउडर बचा था उस पैकेट में वो भी मैं इसमें डाल रही हूँ और जो दूसरी पैकेट है वो भी इसमें डाल देंगे। तो टोटली हमने लिए हैं करीबन दो टेबलस्पून coffee पाउडर और ये तीन पैकेट्स का है। जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है टी पाउडर। मैंने यहाँ पे दो टेबलस्पून टी पाउडर लिया है। इसे चाय पत्ती भी कहते हैं। तो इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। आपको इसे तब तक मिक्स करना है जब तक कि ये अच्छे से मिल ना जाए। अगर आप ये ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो इसे आप ज़्यादा क्वांटिटी में भी ले सकते हैं। तो चलिए हमारा जो मिक्स है वो रेडी है। इसे हम साइड में रख देते हैं। नेक्स्ट हम लेंगे एक वेज़ल। आप कोई भी पुराना वेज़ल लीजिए क्योंकि इसके बाद ये जलने वाला है, लेकिन फिर से araq banane के लिए इसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास ये नहीं है तो जो ऑयल पेंट कैन आता है ना, वो भी आप इसमें आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट हम लेंगे एक बोल। मेरे पास पुराना बोल नहीं था तो मैंने यहाँ पे जो पुराना टिफ़िन बॉक्स होता है ना, उसे इस्तेमाल किया है। इसे हम प्लेस कर देंगे सेंटर में और जो हमारा मिक्स था उसे हम साइड में धीरे से डालते जाएंगे। आप ऐसा भी कर सकते हैं कि ये जो सारा मिक्स है वो पहले से ही वेजल में डाल दीजिएगा, फिर उसके बाद बीच में थोड़ा सा स्पेस बना के आप बोल को रख सकते हैं। एक और टिप मैं आपसे शेयर करना चाहूँगी, ये जो हमने सेंटर में बोल रखा है उसे आप थोड़ा सा ब्रॉड लीजिएगा ताकि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा डिकॉक्शन कलेक्ट हो सके।
अब हम इस सारे मिक्सचर को अच्छे से इवनली स्प्रेड कर देंगे और कुछ भी अगर बोल में पड़ गया हो तो इसे भी हम साफ़ कर देंगे। तो आप देख सकते हैं ये जो बोल है और जो वेज़ल है ये बिल्कुल रेडी है। अब हम इस वेज़ल को रख देते हैं स्टोव पर और इसे ढक देंगे एक दूसरी वेज़ल से। तो मैंने यहाँ पे एक खाली बर्तन लिया है तो इसे मैं ढक दूँगी। इसकी जगह पर आप कोई भी एक प्लेट भी ले सकते हैं और इसमें हम डाल देंगे पानी। मैंने करीबन इसमें आधा जग पानी लिया है। तो मैंने यहाँ स्टोव को कर दिया है ऑन और जो सबसे लो फ्लेम होता है उस पर मैंने इसे रखा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ से थोड़ी सी स्टीम आ रही है। इसे हम अच्छे से ढक देंगे ताकि जो स्टीम है वो बाहर ना निकले। अब करीबन पंद्रह मिनट हो चुके हैं तो चलिए इसे चेक कर लेंगे। पानी अभी भी गर्म है तो थोड़ी देर बाद हम इसे निकाल लेंगे। पानी ठंडा हो चुका है और ये जो है बोल ये थोड़ा सा गुनगुना है तो चलिए इसे निकाल लेंगे। आपको इसे थोड़ा सा मूव करना होगा। मैं इसे थोड़ा सा क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज इसे मूव कर रही हूँ ताकि ये निकल जाए। तो आप देख सकते हैं कितना सारा डिकॉक्शन इसमें निकला है। आप इस वेज़ल को एक चाकू या नाइफ़ की सहायता से क्लीन कर सकते हैं और इसका फिर से araq बनाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। ये डिकॉक्शन जो है थोड़ा सा गुनगुना है तो इसी समय हम इसमें ऐड कर देंगे करीबन दो टेबलस्पून रिफाइंड फ्लावर यानी मैदा और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपको इसे अच्छे से मिक्स करना होगा। जो भी इसमें लम्स बने हैं उसे आप अच्छे से मैश कर दें और अच्छा सा स्मूथ सा पेस्ट बना लें। आप देख सकते हैं पेस्ट अच्छे से बन गया है। अब जो araq है वो तैयार हो गया है। इस तरह मैंने जो araq है उसके कोन बना लिए हैं। आप मेरा हाथ भी देख सकते हैं। जब मैं क्लीन कर रही थी तब थोड़ा सा मुझे ये हाथ पर लग गया था और सिर्फ एक या दो मिनट में इतना डार्क हो चुका है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस तरह से यहाँ पे कोन बना लिए हैं इस araq के। आप चाहें तो इसे छोटे या बड़े कोन भी बना सकते हैं। दोस्तों, मैंने इसे बहुत बार बनाया है और इसका जो स्टेन है वो बहुत ही डार्क आएगा सिर्फ एक ही बार में। तो आप भी इसे बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए। अल्लाह हाफिज़।